शरीर का संतुलन है भीतर स्वास्थ्य संभालने का, और वो बिगड़ता है जब, जब बिगड़ता है तो पहला जो सिम्टम्स बाहर आता है वो है कि तुम्हें हेडेक चालू हो, तुम्हारे भीतर हेडेक लगे, या तुम्हें बुखार आना शुरू हो, तुम्हारा टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो। दोनों कोई रोग नहीं। Headache is not the disease, headache is the symptoms, indication. Fever is not the disease, fever is the indication, indicator. वो इंडिकेटर है, दिखा रहा है। शरीर का टेम्परेचर इसलिए बढ़ता है कि भीतर माइक्रो ऑर्गेनिज्म से शरीर की श्वेत कण है जो ब्लड में, वो लड़ते हैं उसके साथ, और टेम्परेचर शरीर स्वयं बढ़ा देता है। इसलिए बढ़ा देता है कि ताकि तुम आराम करो, शरीर को शक्ति चाहिए, उसको लड़ना है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साथ लड़ना है, तो टेम्परेचर ही इतना बढ़ जाता है कि तुम काम करने की इच्छा नहीं होती, तुम्हें ठंडी लगती है, <clears throat> टेम्परेचर इतना बढ़ जाता है कि तुम्हें आराम ही करना पड़ता है, तुम दौड़ नहीं सकते, तुम चल नहीं सकते, और उस आराम में शरीर लड़ता है। ये इंडिकेशन है, टेम्परेचर बढ़ रहा है शरीर का तो ये इंडिकेशन है। शरीर की संवेदनाओं को इससे इसलिए ठीक से जानना जरूरी है कि तुम शरीर की संवेदनाओं को ठीक से अनुभव करना शुरू करोगे, तुम्हारा जीवन बदल जाएगा। मैं इतने तक तुम्हें कहता हूं, मैं जब स्कूल ऑफ स्पिरिचुअल साइंस पर आऊंगा मैं इसे डिटेल में समझाऊंगा कि तुम्हारे जीवन में ऐसे अकस्मात नहीं होते, एक दिन में रोग आता ही नहीं। रोग को डेवलप होने के लिए कम से कम तीन दिन चाहिए, कम से कम 72 आवर्स चाहिए उसे बहिर्मुख रूप धारण करने के लिए। इस तरह से एक्सीडेंट एक दिन में नहीं होता। तुम्हारे आसपास जो घटनाएं बनती है उसका कारण तुम्हारा स्वास्थ्य है। तुम ठीक से काम करो, तुम जैसे जैसे शरीर के स्वास्थ्य पर काम करते जाओगे तुम्हारी ऑरा बदल जाएगी, तुम्हारे आसपास एक वर्तुल है प्रकाश का, बदलता जाएगा अपने आप, और तुम्हारे आसपास जो बनने वाली घटना है बदल जाएगी। थोड़े ही दिनों में आप अभ्यास करके, मुझे अगर आपको गलत साबित करना है तो भी काम करो धर्म का रास्ते पर। अगर तुम्हें किसी को गलत साबित करना है तो ये पूरा साइंटिफिक रास्ता है, वैज्ञानिक रास्ता। अपने अनुभव के बिना मेरी बात मानना भी मत कि मैं सच कह रहा हूं, क्योंकि रामकृष्ण सच कह रहा है कि अब बापूजी सठिया रहे हैं, साठ साल की उम्र की ओर जा रहे हैं, तो बुढ़िया तो बुद्धि सठिया जाती है, ठीक कह रहा है। लेकिन अब के अपने अनुभव के बिना मानना मत कि ये बात इनकी सच है, और इनकार भी मत करना कि इसकी बात झूठ है, क्योंकि अगर मेरी बात सच निकली और तुमने झूठ मान ली तो तुम बहुत कुछ चुक जाओगे। इसलिए मैं तुम्हें कहता हूं कि तुम अपना भीतर का वातावरण ठीक रखो, अपने आप बुद्ध की चेतना तुम्हारी ओर खींचेगी। तुम बुद्ध का दर्शन करने नहीं जाओगे, बुद्ध तुम्हारा दर्शन करने आएगा। ऐसी क्षमता हो सकती है मनुष्य की, और ये क्षमता, ये ताकत है तुम्हारी जिससे तुम अनजान हो। तुम बाहर दौड़ा दौड़ करते हो, ये कर लूं वो कर लूं, और जो कबीर कहता था एक साधे सब सधे, वो चुक जाते हो। और जो भीतर का वातावरण है जो तुम्हें ठीक करना है, शरीर को स्वस्थ रखना है, मन को विलीन करना है और आत्मिक शक्ति को जगाना है, प्राप्त करना है। और तुम देखो कि तुम्हारे इर्द गिर्द जो इंसिडेंट्स हो रहे हैं, तुम, तुम्हें लगता है कि तुम्हारा जीवन आगे नहीं बढ़ रहा, सुस्त लग रहा है जीवन, कोई दिशा नहीं मिल रही, प्रकाश नहीं प्राप्त हो रहा, सब कुछ सोल्व हो जाएगा जीवन में। ये आत्मिक स्तर की बात है। लेकिन जो शारीरिक स्तर की बात है, जो रोग प्रकट होता है <clears throat> वो इस तरह से प्रकट होता है। और जो पहला रोग है, पहला रोग वो है सर्दी और उधरस, वो पहला रोग। ये बैलेंस है शरीर का। जैसे कि एटमॉस्फेयर चेंज होता है, जब, जब एक एटमॉस्फेयर, जैसे कि अभी गर्मी है और अभी संभल जाना है, अब एटमॉस्फेयर बहुत चेंज होगा। जैसे जैसे पृथ्वी, पृथ्वी की उम्र भी बढ़ रही है, उसकी जो कक्षा है सूर्य के आसपास परिभ्रमण करने की बदल रही है, तो इसके साथ साथ ये सारी ऋतुएं बदलती जाएगी सारी। आज भी अभी कुछ जिंदा है तो उसका कारण कि इतनी ही साधना चल रही है मनुष्य की, एक ना एक तल पर इतनी साधना है कि अभी पृ-, पृथ्वी बच रही है, अभी बैलेंस में, ये बैलेंस एक दिन खो जाएगा, फिर तुम वापिस नहीं लौट सकोगे इस पृथ्वी पर। मनुष्य वापिस कुछ नहीं कर सकेगा, पूरा हो गई। जिस तरह से हम, हमारी गाड़ी एक बैलेंस चुक जाती है तो फिर खाई में हम रोक नहीं सकते, वो खाई में गिर ही जाती है।